आज बनाते हैं सिर्फ दो मिनट से भी कम Time में Home made namkeen. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया पतला वाला पोहा और गैस पर रखी कढ़ाई। कढ़ाई में अच्छी तरीके से भून लेना है और आधी चम्मच के करीब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देना है। तो देखिए पोहा भुन चुका है। अब इसको हम बड़े बर्तन में डाल देंगे और फिर उसी कढ़ाई में डालना है हमें murmura. murmura लाई मूढ़ी जो भी आप बोलते हो, उसमें भी थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल के और उसे भी एक मिनट तक करीब भून लेना है। तो थोड़ी कुरकुरी हो जाए तो उसको भी निकाल के हम उसी बर्तन में डाल देंगे जो बड़ा वाला बर्तन हमारे पास है। और सेम कढ़ाई में भी डालना है थोड़ा सा तेल, और तेल डाल के हमने डाला है मूंगफली। मूंगफली को भी थोड़ा सा ऐसे फ्राई कर लेना है और उसे भी निकाल के हम बड़े बर्तन में ही डाल देंगे। और अब उसी कढ़ाई में हमें डालना है कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ते को मैंने धो लिया है और इसे उसी कढ़ाई में डाल के अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए तेल में फ्राई करके फिर वही बड़े वाले बर्तन में सब डाल देना है। जो चीज़ें बनाते हो आप उसी में डालना है। ये थोड़ा सा मैंने डाला हींग और अब डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक के बाद मैंने डाला थोड़ा सा काला नमक और अब डालना है लाल मिर्च पाउडर। और उसी तेल में हम चलते हैं फ्राई करेंगे मक्की का पोहा। मक्की का पोहा इजीली मिल जाता है Market में, आप उसको डाल के फ्राई कर लो और फ्राई करके फिर उसी बर्तन में डाल देना है जिसमें हम namkeen बना रहे हैं। और ये मैंने थोड़ा सा डाल दिया इसमें बूंदी और अब डाला आधा चम्मच अमचूर पाउडर और उसके बाद में डालेंगे एक चम्मच के करीब में चीनी और इन सभी को अच्छी तरीके से भी मिला लेना है। तो और भी चीज़ें अभी बाकी हैं, इसलिए वीडियो में आप आगे तक बने रहो। तो अभी इसको मिक्स कर लिया है। मिक्स मिक्स करने के बाद में अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा सेव। पतली वाली सेव मैंने डाला है, आप पतली मोटी कोई सी भी डाल सकते हो। और इसको अच्छी तरीके से फिर से मिला लेना है। तो देखिए कितनी बढ़िया बन गई है ना कुरकुरी सी हमारी namkeen. तो फ्रेंड्स जो चैनल पर नए हैं उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।